जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि आप हार्ट डिजीज़ के डेटा सेट के ऊपर किस तरीके से अपनी जो नोटबुक है उसे प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं स्क्रीन अपनी शेयर करता हूँ आपके सामने और इस स्क्रीन के ऊपर ये जो नोटबुक है इसका लिंक मैं अभी चैट के अंदर आपको दे देता हूँ। चैट के अंदर दे दिया और मैं इसको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल रहा हूँ। और ये जो नोटबुक है इसके ऊपर हमें जो प्रेजेंट करेंगे वो हैं बिलाल भाई। एंड लेट्स सी कि उन्होंने क्या काम किया है। And seems like a nice notebook. इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको पहले बता देता हूँ कि ये नोटबुक कहाँ है, क्या है, क्यों है, किस वजह से है। सेम वही चीज़ कि UCI heart disease data के ऊपर काम है। अगर मैं इस डेटा पे क्लिक करूँ सो you can see कि ये डेटा जो है बेसिकली यहाँ से लिया गया है और यहाँ पे इनके कोड्स मौजूद हैं। And then you will find different kind of things here. Comment को अगर देखा जाए तो होपफुली यही होगा, माशाल्लाह भाई वेरी इंप्रेसिव गुड वर्क, ठीक है, not more than that. But let's see कि इस नोटबुक के अंदर कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहली चीज़ जो इंपॉर्टेंट जो मुझे इंपॉर्टेंट लगती है वो ये है कि कवर फोटो एक अच्छी बनी हुई है इनकी, ठीक है, एंड सीम्स लाइक इन्होंने एआई से बनाई है, क्योंकि I know कि उस एआई का फॉन्ट ये वाला होता है और बीच में मिस्टेक्स होती हैं। इकतीस के बाद सतावन आता है, सतावन के बाद इकतीस नहीं आता। So many other things are there जो थोड़ी थोड़ी एरर्स होती हैं, तो इनको भी देख लिया करें। तो बिलाल खान का ये ऑथर हैं, ये इनका ईमेल है, इनको चाहिए लिंक्डइन और केगल वगैरह का जो अपना अकाउंट है वो भी डालें, और इतना ज़्यादा टेक्स्ट देने की स्टार्ट में ज़रूरत नहीं है, you can define in different way. एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको और बता दूं जो मैं आज ही देखी और आज ही आपको समझाने वाला हूँ बाकियों को भी। अगर आप अच्छा बोल लेते हैं ना तो वीडियो रिकॉर्ड करें कि ये नोटबुक किस बारे में है और डेढ़ से दो मिनट की वीडियो हो या एक मिनट की, और वो वीडियो का लिंक आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं and that video will be embedded here, कि लोग सिर्फ उस नोटबुक को सुनने से पहले, देखने से पहले आपकी वीडियो देख लें। So it will actually increase the audience, और इस तरीके से आपकी नोटबुक और भी एडवांस लेवल पे आएगी। जी बिलाल साहब, आपकी इस नोटबुक के अंदर जो मुझे चीज़ देखने को मिली है, एक तो ये है कि आपका जो नोटबुक है इसका टेबल ऑफ कंटेंट बिल्कुल एक ही कंटेंट के अंदर है, it should be more than that. Secondly आप बताएं, मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं and then we will see कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है। जी
अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
जी जी वालेकुम अस्सलाम, आ रही है।
टेबल एंड कंटेंट पे भी मैंने काम ही नहीं किया, तो इंशाल्लाह उसमें मैं काम करूँगा ना, मूव ऑन टू दैट। दूसरी बात ये कि मैंने पिछली नोटबुक में सुना था कि आपने बाइनरी क्लासिफिकेशन को डिस्करेज किया, तो I am sorry, मैंने भी बाइनरी क्लासिफिकेशन ही अप्रोच ही यूज़ की थी, तो Do you want me to continue on that or maybe just present again sometimes next time?
अ, बेहतर तो यही होगा कि बाइनरी क्लासिफिकेशन के ऊपर हम काम ना करें, लेकिन आपकी नोटबुक के अंदर जो चीज़ मुझे अच्छी लगी है वो उनके बारे में मैं बता देता हूँ। मैंने इसको जूम आउट इस वजह से किया हुआ है that people can actually have an idea कि यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें जो वो ऐड की गई हैं। यहाँ पे जो कलर पैलेट्स का यूज़ है, खासतौर पे ये वाली colour palette, it make sense, वरना जहाँ पे डार्क कोरिलेशन है वहाँ पे टेक्स्ट ही नहीं नजर आ रहा होता। सो कलर पैलेट्स का यूज़ अच्छा किया हुआ है। सेकेंडली, ये जो आपने 1.6, 1.5 डिफरेंट जगहों पे ऐड किया और हेडिंग्स आपने बताई हुई हैं, इट मेक्स सेंस और ये बहुत अच्छी चीज़ है। थर्ड, आपने जो कंटेंट है वो सारी बात है आपने अपलोड ही करना है। फिर अगेन यहाँ पे कलर पैलेट आप चेक करें, seems like professional colour palette, ठीक है। पिछली भी हमने नोटबुक्स देखी हैं, वहाँ पे बच्चों वाले लग रहे थे, I am not discouraging that, लेकिन उनका और इसका फर्क है, ठीक है। और आप व्यू करके देख सकते हैं, अगर कोई प्रोफेशनल देखेगा उसको पता चलेगा कि प्रोफेशनली इस पे काम हुआ है। फिर अगर आगे बात की जाए खासतौर पे टेबुलेशन की, तो आप वो भी देख सकते हैं कि अगर डिस्क्राइब का कॉलम है जो फरवा की नोटबुक के अंदर मैंने डिस्करेज किया था कि आपको ग्रुप बाय करने का मकसद पता होना चाहिए, and you can not group by based on the continuous variable कि आपके पास हज़ारों वैल्यूज आ जाएं या टेंस ऑफ वैल्यूज आ जाएं, ठीक है। एंड then यहाँ पे जो <coughs> मिसिंग वैल्यूज हैं, ये बेसिकली वही सारी चीज़ है। अभी स्ट्रेटजी आ गई एंड चलें बिलाल भाई, लेट्स सी कि आप एक क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं कि नहीं, फिर हम इस पे डिस्कशन करते हैं कि क्या आप ये प्रेजेंट करेंगे कि नहीं। पहला क्वेश्चन मेरा यही है, why did you choose to go with binary classification?
Sir उसकी कुछ वजूहात हैं जो मैंने इसको अप्लाई किया था। <clears throat> सबसे पहले मकसद तो ये था कि अम, अम, आपने कहा था कि एक्यूरेसी इम्प्रूव करनी है, तो मैंने इस पर बहुत ही ज़्यादा टेस्ट किए थे। मैंने इस मैंने कॉलम्स की अ, जो है ना वो इतनी फीचर इंजीनियरिंग बहुत तरीकों से की, लेकिन मेरा स्कोर जो था मैक्सिमम सेवेंटी टू परसेंट आ रहा था और उसको मैंने एब्स्ट्रैक्ट में एक्सप्लेन भी किया है और इसका मैं मज़ीद डिटेल में भी गया हूँ नीचे कि the reason why I actually use that was the approach to simplify it. दूसरा ये था क्योंकि माय मदर इन लॉ जो है ना वो she is from a medical profession, तो उनसे मैंने डिस्कशन हुई थी। उनको मैंने कहा था कि what is the most important thing for you to predict or to have detected or to detect uh, uh, in a person कि what is heart disease. तो उन्हीं उसी डोमेन नॉलेज के बंदे से मैंने जब डिस्कशन की तो उन्होंने मुझे बोला कि normally almost every person has low some kind of low at different different ages, ठीक है। तो what is most important for us to know is that if the person is detected or not detected, simple as that. तो मैंने कहा चले, क्योंकि मैंने आपको खास आप बिजी थे, मैं आपको क्वेश्चन ये सेंड किया था कि should I go for this approach. फिर मैंने आपको रेफरेंस भी दिया था कुछ बुक्स का कि वहाँ पे you can actually इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं इनटू डिफरेंट क्लासिफिकेशन में। मैंने बुक का रेफरेंस भी दिया था आपको इन द चैट। तो इन वजूहात की बिना पर I actually went for the high accuracy जो थ्रू बाइनरी क्लासिफिकेशन। एक मल्टी क्लास लेबल को मैंने बाइनरी क्लासिफिकेशन में उसको मैंने चेंज किया। And I can actually explain in much more detail about my notebook and how I connect all the dots from the previous to forward.
ठीक है, मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करूंगा कि अगर आप जूम की मीटिंग के अंदर, because I would love to hear about that, अगर आप जूम की मीटिंग खुद पे स्टार्ट कर लें और उसको रिकॉर्ड करके यहाँ पे अपनी वीडियो अपलोड कर दें, दैट वुड बी नाइस।
जी श्योर, not not a प्रॉब्लम.
ठीक है, तो उससे क्या होगा, बाकी लोग जो है उसको सुन भी सकेंगे और बेसिकली आपके लिए भी बेहतर होगा कि आपकी नोटबुक का एक प्रोफाइल बन जाएगी। और ये मैं आइडिया सभी को भी दूंगा।
जी मैं
जी जी बोलें बिलाल।
मैं मैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, चीज़ें चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ अगर आप if you give me the chance to move forward in this. अगर आप I don't know, do you want to close this presentation और do you want to move forward कि मैं प्रेजेंट करूँ?
नहीं, बाइनरी पे बाइनरी पे हम मूव नहीं करेंगे अभी। उसकी रीज़न ये है because for my from my point of view, अगर एक मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम हमारे पास है और लेबल हमारे पास zero one two three four है, ठीक है, so it doesn't make any sense कि हम उसको जीरो या वन में करें। इसकी मिसाल मैं आपको सिंपल दे देता हूँ। एक बंदा जिसको इतनी हार्ट पेन है कि वो बंदा, उसको मैंने पंजाबी में मिसाल दी कि मरण किनारे पे है, यानी कि डेथ बेड के ऊपर है वो, that person can not be similar to the one which has a mild heart pain, और वो सिर्फ ऐसे मतलब चेस्ट पेन है थोड़ी सी या हार्ट पेन है उसको या हार्ट डिजीज हल्की सी है, which can actually spend the next thirty days. ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, ठीक है। सो इस वजह से हम सारी क्लासेस को कंबाइन कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो हमें नहीं नहीं मैं आपको बताता हूँ।
सर मैंने की ही नहीं इनको।
सेकंड थिंग जो होती है हमारे पास ये होता है कि आप जीरो यानी कि नो हार्ट डिजीज और वन हार्ट डिजीज अगर आप करते हैं, it can be a problem कि आप बता दें कि किसी को हार्ट डिजीज है या नहीं है, या चांसेस ऑफ हार्ट डिजीज कितने हैं, and that person can go for the next analysis. So उस बेस पे आप बाइनरी की तरफ जा सकते हैं। लेकिन जो प्रॉब्लम थी मैंने डिफाइन की थी और जिसके ऊपर हमने काम किया था, that was multi class classification problem, ठीक है।
ठीक है।
तो उस रीजन की वजह से मैं ये बात कर रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि आपने बाइनरी में नहीं जाना, यू कैन गो। एहसान भाई आपको भी मैं दोबारा से कहता हूँ कि you can go for binary classification but it should make sense. आपका हाइपोथेसिस बताना चाहिए कि हमने ये एनालिसिस इस वजह से किया है कि एक बंदा है जिसको हार्ट डिजीज नहीं है, एक को हार्ट डिजीज के चांसेस हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि माइल्ड है, सीवियर है या क्या है, उसको चांसेस हैं, and that person can go for next kind of analysis. वो किसी भी किस्म के ईसीजी या अदर एनालिसिस के लिए जाए क्योंकि उसको हार्ट डिजीज के चांसेस हैं। बट जो हमने यहाँ पे देखा था, जो असाइनमेंट थी हमारी, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन की एक्यूरेसी इंप्रूव करना था, इस वजह से हम इस नोटबुक को आगे मूव नहीं कर सकते। आई एम होपफुल कि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं।
तो मैं
जी
एक्चुअली मैंने जो बाइनरी क्लासिफिकेशन है वो बहुत लेट नीचे की है, तो उससे पहले तो जितना भी है दैट इज फीचर इंजीनियरिंग, <clears throat> वो तो just normal like any other feature engineering
<coughs> जी जी
जी में उसमें आती है। तो
जी जी बिल्कुल, मैंने लिंक लिंक सभी के साथ शेयर कर दिया है। और इससे बेहतर तरीका ये होगा कि आप अगर इसकी छोटी सी रिकॉर्डिंग करके उस पर अपलोड कर दें, then I can share the link that one as well.
जी। श्योर।
ठीक है।
एक चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि आपने जो पिछले फीडबैक दी थी पिछले प्रेजेंटेशन में, अम, वो तमाम की तमाम चीज़ें मैंने डाल दी थी इस प्रेजेंटेशन में, जो आपने कहा था।
हम्म। जी जी
जी, कुछ क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट जो उस तरह का एक अ, आप नैरेटिव लेके चलते हैं, लाइक अ स्टोरी टेलिंग।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, दैट्स व्हाट आई अप्रिशिएटेड।
जी।
और यही चीज़ मैंने बताई है कि आपने हेडिंग्स भी डाली और बाकी चीज़ें भी डाली हैं, और यही मकसद होता है फीडबैक का। और इसी वजह से मैंने बोला था कि ये इस नोटबुक के अंदर काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल नहीं है और जो मैंने बताई थी, and you implemented that, I really appreciate that thing. और मैं इसी वजह से सभी के साथ लिंक भी शेयर कर दिया। आप अगर इसको प्रेजेंट करना चाहते हैं, अगेन आई वुड से कि इसको वीडियो एक छोटी सी रिकॉर्ड करें इसी तरीके से और उसको यहाँ पे डाल दें, और आपकी नोटबुक से हम को- कुछ चीज़ें हमारे आने वाले प्रोजेक्ट्स के अंदर भी लेंगे, और I will credit you for that इंशाल्लाह।
श्योर। श्योर।
ठीक है।
श्योर। एक चीज़ मैंने आपसे पूछनी थी।